नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। मैं हूं नीरज और चलिए आज आपको अपडेट करने जा रहे हैं वो एडमिशन से रिलेटेड। तो एक बड़ा इन्फॉर्मेशन निकल के आया है, बहुत ही बड़ा न्यूज़ निकल करके आया है। जैसे कि Colleges अपने मनमानी करते होंगे या कुछ भी होता होगा, बाद में दिक्कत हो रही थी स्टूडेंट को, तो उसके लिए जो है एक अच्छा खबर निकल के आया है। तो जितने भी अंगीभूत कॉलेज थे उनका एडमिशन कैसे होगा, वो Chancellor Portal के थ्रू से एडमिशन होगा। बच्चों को ज़्यादा दौड़ना नहीं पड़ेगा उसके माध्यम से। तो चलिए इसका क्या अपडेट है, कौन सा कौन सा कॉलेज आते हैं इसमें और क्या क्या प्रोसेस होगा, सारा डिटेल में बताने जा रहा हूं। आप अंत तक वीडियो पे बने रहेंगे। मेरे चैनल पे जो पहली बार आए हैं लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें और बगल के बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हर तरह का अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक बार लुक मार लीजिए, वहाँ पे WhatsApp का लिंक है, वहाँ से भी आप WhatsApp में जुड़ जाइए ताकि तुरंत आपको हर तरह का अपडेट प्राप्त हो जाए। चलिए तो बात करने वाले हैं कि जो पहले होता क्या था कि जितने भी ऑटोनॉमस कॉलेज हैं या तो फिर जितने भी रांची यूनिवर्सिटी के अंदर Colleges हैं, ऑटोनॉमस कॉलेज क्या करते हैं, वोकेशनल का एडमिशन अपने वेबसाइट के थ्रू से लेते हैं। जैसे कि कोर्सेस हो गया बीसीए, बीबीए, या तो फिर बी बायोटेक की बात करें, सीएनडी की बात करें, अमानत की बात करें, या मास्टर्स में भी सेम उसी तरह से होता था। जो मतलब वोकेशनल कोर्सेस होते थे उसका कॉलेज जो है अपना वेबसाइट से लेता है। अब बात आ गया कि नॉन वोकेशनल कोर्सेज के लिए, मतलब कि बीकॉम, बीए और बीएससी के लिए, इसके अंदर में जितने भी तरह का ऑनर्स आप बोलते थे, लेकिन अब वो क्या हो गया, F Y U G P, चार साल का प्रोग्राम हो चुका है। आ, इसके तहत में जो है एडमिशन कहाँ से होता है, जितने भी रांची यूनिवर्सिटी के अंदर में Colleges हैं उसमें कहाँ से होता है, वो होता है Chancellor Portal से। तो आपको फॉर्म कहाँ से फिलअप करना पड़ता है, Chancellor Portal से। तो Chancellor Portal से फॉर्म फिलअप आप करते थे। इसमें क्या होता था कि अंगीभूत जो कॉलेज है उनका जो है Chancellor Portal से एडमिशन नहीं हो पाता था, तो उस पर कोई दिक्कत होती थी। तो अब क्या निकल करके आया है कि जो अंगीभूत कॉलेज जितने हैं रांची विश्वविद्यालय के अंतर्गत में, उनका भी जो है बीए, बीएससी, बीकॉम के जो जनरल कोर्सेस हैं चार साल की, उसका जो एडमिशन Chancellor Portal के थ्रू से होगा। तो चलिए बात करें इसमें कौन सा कौन सा Colleges आते हैं। तो पहला कॉलेज आपका आ जाता है St. Xavier कॉलेज रांची, सबसे बड़ा नाम जो अपने वेबसाइट से एडमिशन लेते थे। अब कहाँ से लेना पड़ेगा, Chancellor Portal से उनको एडमिशन लेना पड़ेगा। वहीं पे बात करें Nirmala कॉलेज, Nirmala कॉलेज जो है, Nirmala कॉलेज से का जो एडमिशन होगा वो Chancellor Portal के थ्रू से अब होगा। वहीं पे बात करें कि आपका St. Xavier का हो गया, फिर Gossner कॉलेज, Gossner कॉलेज क्या था, प्राइवेट, St. Xavier कॉलेज भी प्राइवेट, अंगीभूत कॉलेज थे। लेकिन अब इसका जो एडमिशन होगा वो किसके माध्यम से होगा, वो Chancellor Portal के थ्रू से होगा। वहीं पे मैं बात करूं आगे की कि आपका जो है योगदा सत्संग कॉलेज, योगदा सत्संग कॉलेज जो है उसका भी एडमिशन Chancellor Portal से होगा। वहीं पे बात करें कि आ, आपका संत जोसेफ कॉलेज जो है, या फिर बात करें परमवीर अल्बर्ट एक्का मेमोरियल कॉलेज जो है, जितने भी Colleges का नाम मैं अभी ले रहा हूँ जो अंगीभूत कॉलेज थे उनका एडमिशन कहाँ से होगा, Chancellor Portal के थ्रू से उनका एडमिशन होने वाला है। तो इसके लिए जो है आपका, आप देखिएगा कि आप Xavier कॉलेज की आप वेबसाइट पे चले जाइए, या फिर आप Gossner की चले जाइए, या तो फिर Nirmala का चले जाइए, या फिर आप संत जोसेफ के चले जाइए, तो उस पर जो है आपको यही चीज़ मिलेगा कि आपका एडमिशन जो है Chancellor Portal के थ्रू से होगा। तो इस पर क्या करना है कि डायरेक्टली अब जो ग्रुप में जुड़े होंगे उनको पहले से पता है कि मैंने एक हमारे ग्रुप के मेंबर ने उसमें एक अपडेट डाला है Xavier से रिलेटेड कि उसका एडमिशन जो है Chancellor Portal के थ्रू से हो जाएगा। तो इसमें सेशन क्या होगा, तो सेशन आपका 2024 से 28 जो हो गया, एनईपी के थ्री न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत इसका एडमिशन होगा। तो आपका जो है ये कोर्स क्या हो जाएगा, फोर ईयर जो है आपका एफ why you ji P का क्या होता है full form, four year under graduate programme. F Y U G P का क्या है, four year under graduate programme. तो इसके तहत में जो है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत में जो है आपका एडमिशन होगा, जिसमें सेशन 2024 से 28 होगा। तो इसमें डायरेक्टली क्या बताया गया है कि Xavier कॉलेज के लिए जो है वो Chancellor Portal पे होगा। कौन सा कौन सा कोर्सेज के लिए होगा Xavier कॉलेज का, मैं खास Xavier कॉलेज की बात करूँ तो आर्ट्स के लिए बात करूँ तो English, Hindi, history, geography, political science, economics, sociology. वहीं पे बात करें कॉमर्स का तो अकाउंट्स, और वहीं पे अगर हम बात करें साइंस का तो फिजिक्स, फिजिक्स के बाद में chemistry, mathematics, zoology, botany, geology और स्टैटिक्स, बीएससी इन स्टैटिक्स। तो ये जो ऑनर्स है, ऑनर्स का नाम जो बताया गया है, तो इसका जो जितने भी अभी मैंने सब्जेक्ट बताया Xavier कॉलेज का, इसका एडमिशन कहाँ होगा, कॉलेज के वेबसाइट से नहीं, Chancellor Portal से होगा। आपको फॉर्म कहाँ भरना पड़ेगा, Chancellor Portal में फॉर्म भरना पड़ेगा। तो बच्चे क्या करेंगे, माफ़ करेंगे बच्चे नहीं, अब कॉलेज स्टूडेंट होने वाले हैं, तो उसमें क्या है कि आपको Chancellor Portal में जाना है, उसमें सेलेक्ट करना है, फॉर्म कैसे भरना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं नीचे लिंक दे दिया हूँ, उससे आप देख सकते हैं कि आप कैसे फॉर्म भरना है। मैंने पहले भी डाला है, आपका प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें दिया हुआ है कि Chancellor Portal में क्या प्लेलिस्ट जो बना हुआ है एडमिशन के लिए, उसमें जाइए, उसमें देखिए वहाँ पे लिखा हुआ है कि Chancellor Portal में फॉर्म कैसे भरना है, वहाँ से आप देख सकते हैं। पूरा एक्सप्लेन वीडियो मैंने उसमें डाला हुआ है ऑलरेडी, एक साल पहले ही डाला हुआ है वो। उसके बाद में बात करें आपका क्या करना है, सिलेक्शन क्या करना है, तो रांची यूनिवर्सिटी सिलेक्शन करना है। रांची यूनिवर्सिटी के अंदर में जो अंगीभूत कॉलेज जितने हैं उसमें आएंगे, जैसे Xavier कॉलेज हो गया, Gossner कॉलेज हो गया, Nirmala कॉलेज हो गया, ये सब का नाम कहाँ पे आएगा, वो वहीं पर Chancellor Portal में रांची यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में आएगा। वहाँ पे आने के बाद में आपको क्या करना है कि आप फॉर्म फिलअप करेंगे, फॉर्म फिलअप कर देंगे और देखिए, अब साफ साफ मैं बताने जा रहा हूँ कि आपका जो है Xavier में एंट्रेंस बेसिस पे एग्जामिनेशन होता है। तो इसके लिए क्या होगा कि फॉर्म Chancellor Portal से भरा जाएगा, लेकिन उसके बाद में आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा, एंट्रेंस टेस्ट होगा Xavier कॉलेज का। तो उसके लिए एडमिट कार्ड कहाँ से आएगा, तो Xavier कॉलेज का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आएगा। याद रखिएगा, Xavier कॉलेज का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर एडमिट कार्ड आएगा और टेस्ट का जो डेट है या जो भी चीज़ें हैं वो उस पर आएगी, सिलेक्शन लिस्ट उसमें आएगा। लेकिन जो आपका पेमेंट जो होगा या फिर एडमिशन जो प्रक्रिया होगा, जो एडमिशन लिया जाएगा वो कहाँ से लिया जाएगा, वो Chancellor Portal से ही लिया जाएगा। जिनका सिलेक्शन भी हो जाता है उनका भी Chancellor Portal से ही आपका होगा। तो उसके साथ साथ में बात करें कि आपका एडमिट कार्ड कहाँ से निकलेगा, तो वो Xavier कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट से निकलेगा। फॉर्म भराएगा Chancellor Portal में, लेकिन एंट्रेंस टेस्ट का डेट, मतलब कि आपका एडमिट कार्ड डेट जितना भी अपडेट है वो कहाँ पे मिलेगा आपको, वो Xavier कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट पे मिलेगा। आ, उसके साथ साथ में बात करें कि आप उसमें जाएंगे तो उसमें हेल्प नंबर भी दिया गया है, कॉन्टैक्ट नंबर मैं रीड कर देता हूँ, जैसे seven five four two nine two zero five five eight six, eight five three eight nine seven zero five eight six, इस तरह का नंबर दिया गया है। इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं Xavier कॉलेज वाले सिर्फ, जिसमें बच्चे उसमें जा रहे हैं। तो ये रहा रह गया और कॉलेज के वेबसाइट पर रेगुलरली आप विजिट करेंगे। बात हो गया आपका Xavier कॉलेज का। अब बात करें कि बच गया Nirmala कॉलेज, बच गया Gossner कॉलेज, बच गया योगदा सत्संग हो गया। तो ये जो Colleges बच रहे हैं जिसमें जो अंगीभूत में था, आ, वहीं पे बात करें कि योगदा सत्संग अल्बर्ट परमवीर अल्बर्ट एक्का मेमोरियल कॉलेज हो गया। आ, तो इसमें जो है क्या होने वाला है, मौलाना आज़ाद कॉलेज हो गया। इस पे क्या है कि ये मेरिट बेसिस पे होता है, इसमें एंट्रेंस टेस्ट नहीं होता है। तो इसके लिए क्या होगा, फॉर्म कहाँ से भरेंगे, Chancellor Portal से भरेंगे। जैसे ही Chancellor Portal से फॉर्म भरा जाएगा, सिलेक्शन लिस्ट आएगा, मतलब कि आपका मेरिट लिस्ट आएगा। मेरिट लिस्ट कहाँ पे आएगा, कॉलेज के वेबसाइट पे आएगा। जैसे आ, बात करें कि आपका योगदा सत्संग है तो उसके कॉलेज के वेबसाइट पे आएगा। आ, उसके बाद बात करें Nirmala कॉलेज का तो Nirmala कॉलेज के वेबसाइट पे आएगा। और अगर बात करें हम अल्बर्ट एका का तो उसका भी वेबसाइट पे आएगा। वेबसाइट पे नहीं आएगा तो ऑफलाइन आएगा। आ, अगर जिसका वेबसाइट क्रिएटेड नहीं है तो उसका वेबसाइट में आपका ऑफलाइन आएगा। लेकिन जो है वो Chancellor Portal पे आपको दिख सकता है कि कहाँ से अप्रूवल हुआ है। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो वो कॉलेज से अप्रूवल, यूनिवर्सिटी से अप्रूवल दोनों दिखेगा। उसके बाद में वहाँ पर आ, आपको क्या होगा, उसके बाद में आगे पेमेंट करने का ऑप्शन आता है, पेमेंट करेंगे। ये जितना भी प्रोसेस होगा, जैसे ही सिलेक्शन लिस्ट आएगा उसके अनुसार मैं आपको अपडेट करूंगा। इसलिए मैं बता रहा हूँ बगल के बेल आइकन को जोर से दबा लीजिए ताकि हर बार आपको नोटिफिकेशन मिले कि हाँ ये चीज़ आया है, पता चल जाएगा। और सबसे बेटर होगा कि आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है ना WhatsApp का, उस पर कनेक्ट हो जाइए, ताकि तुरंत आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पे क्या होने वाला है, वो तुरंत वहाँ पे अपडेट आ जाता है। तो इस तरह का अपडेट है, जितने भी अंगीभूत कॉलेज हैं उनका जो एडमिशन कहाँ से होगा, Chancellor Portal से होगा। और इसी तरह का अपडेट के लिए बने रहेंगे NKP Production के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।